नमस्कार दोस्तों आप शबी का बहुत बहुत श्वागत है दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक और दो अप्रेल के आपकी राशी के महाराशी फल के बारे में सबसे पहले दोस्तों जिनकाब यश्मी बर्तरी है या फिर इनर्सरी है आप शबी को मरतरपशे देर शारे शुक कमनाई आप दिन दुगनी रात चौगनी तरीके करें तो आज दोस्तों से के शाद बात करते हैं यश्मी गरों के सिद्धी के शोंगी क्या क्या यूग बनेंगे और इन शबी का शुरा आपकी राशी उपर क्या होगा किन-किन चीज़ां को लेकर यश्मी आपको साउधन नहां होगा और आकिर कौन-कौन शेकारी आपके लिए भाग शर्य होगे दोस्तों यश्मी आपका लगदाइब के शार हैगा अरति सिती और धन को लेकर सिती या केश होगे इन शबी के महत्ता पूंचान कर देंगे तो दोस्तों वीडियो को बिल्कुल ही मिश ना करें और सुरू से लेकर अंतर तक जरूर देखें वीडियो के इंत में बहुत यच्छू पाई है जुनिया आपकर कि इन पहले दो दुरों को और भी ज़्यादा लाभुकारी बना पाएंगे पुशे पहले दोस्तों कि आप चनल पर नए हैं तो दोस्तों नियुवेदर है चैनल को पर सब्सक्राइब कर ले शाथे बैल आइकन को प्रेश करके ओल पोश्ट लेट कर दें तो आए दोस्तों बात करते हैं जान लेते हैं पहले गरहों की सती के बारे में कैसे और दोस्तों अपरेल की बात करें तो शुकरवार का अधिन होगा क्रिश्म पूर के आमाशील थि अ जोगी और वुद्रा भात्रब्र 122 नाम का खिन और आब ध्यान नहें सब्सक्राइब totalmenteर हीमे प्रहु का योडिदर नेंडील वाले हैं और दोस्तों द्यान यह दिन यह दिन वार के लिम्स प्राइब कर सब्सक्राइब थे और दोस kamera का उप्राइब दोसमी को नामा और डोसर नेपर करोगे तो यह दो बात करते हैं दो दॉल की जो कहों के सिति है और चदरमा कर जो कोचर है आपके राशय पर क्यागर पर्भाव लिकराती है जुली दोस्तों बात से संबंदित हो शक्ति है दोस्तों यश्व में आपकी नेगेटिव के लिगर बात करें तो नए कारी में हाँ डालने के लिए बिल्कुल समय अच्छा नहीं है इस दोरान आपके कामों में रुकावटें आएंगी लेकिन धहरिश ये काम करना आपके लिए यश्व में बहतर ह सकती पर भरुशा करना होगा कुछ लोग आपको हतोत साहित करने का प्रयाश करेंगे आपकी रशनात्पक बहुत अच्छी रह सकती है दोस्तों यश्व में अगर आप अपनी योजनाओं पर काम करना शुरू करेंगे तो आपकी शारी जो है संकाय हैं भी यश्व में खत् और विशलेशन करने के बाद ही कोई कदम उठाना चाहिए दोस्तों इन दिनों में शाम के बाद समय काफी अचा रहेगा दोस्तों यश्व में इन दिनों में आपकी करियर को लेकर बात करें तो शंगीत वस्त्र रत्न आदी उद्धिकों से जुड़े लोगों के लिए शम में उनती के आउसर आएंगे दो वहीं दोस्तों यश्व में आपकी जो है लव लाइफ की बात करें तो वहाय के जात्कों के लिए समय थोड़ा प्रतिकुल सावित होने वाला है कोई शंभावना है कि आपकी खराब होने से जो है आपकी शुभाव में अजीब सी चिट-च हो शकता है आपको जिए उन साथे से पूरा सयोग भी यश्व में मिलेगा वहीं दोस्तों इन दिनों में आपकी हेल्थ को लेकर बात करें तो दोस्तों यह जो समय है आपको तनाव और नकारत्म विचारों से बचना होगा यह जो आपको सिथिल कर सकते हैं वहीं दोस्तों दोस्तों यसमें गिनेजी बताते हैं कि यह जो समय है अत्यधिक सविदन सील और मूड़ी होंगे तथा आपको एकांग में रहना यसमें अधिक पसंद होगा आप अत्मिता और अन्य लोग की समस्याओं से अपने आपको बचाने का प्रयाश करेंगे दोस्तों यसमें ऐसे समय में योग शाधना और अध्यात्मिता का सहरा लेने से आपका मन हलका बनेगा वे दोस्तों यश्व में आपकी धन को लेकर बात करें तो पेश्यवर मोर्चे पर ये जो दिन है इतना आशान नहीं रहेगा तकनिकी समस्याएं वाइरस के माध्यम से आकर आपको परिशान कर सकती है आप समस्याओं के मुल कारण की पहचान भी यश्व में कर पाएंगे दोस्तों समय स्यमा में कारी पूरा नई होने से जो है सूरत में हतास होने की संभावना बन रही है दोस्तों इसा गिनेजी कहते हैं वह दोस्तों यश्व में आपकी पारिवरिक जीवन की बात करें तो यश्व में आप अपने जीवन साती और महतापिता के साथ एक अविश्मरनिय समय बिताएंगे आप कुछ अनूठे उपारों को दे कर हर किस्व को खुछ करने का यश्व में प्रयाश करेंगे अपने परिवार के शाथ बिताया का यश्व में जो है यश्व में निस्चित रूप से आपके लिए यादकार दिन रहेगा दोस्तों इसा गिनेजी कहते हैं वह दोस्तों यश्च में आपकी आर्थिक स्तिकी बात करें तो उन चीजों के लिए धन खर्चा करेंगे जो गैर जरूरी हो दोस्तों यश्च में आप विप्रित लिंगी लोगों यात्रा और दक्चिन सुक या फिर फिर किसी इवेंड के पीछे जो पैसा खर्च कर सकते हैं वह दोस्तों यश्च में ग्नेश जी का मानना है कि सितारे आपके पक्ष में नहीं है जो है आप जल्द ही ठके वे महसूस करेंगे इसके अलावा आप वो जो है केवल उन कारियों को करना पसंद करेंगे जो आपके लिए अच्छे परिणाम देंगे शाथि दोस्तों यश् पेसे बचाने का जो आपका ख्याल है यश्मे पूरा हो सकता है आप उचित बचत कर पाने में यह समय सक्चम होंगे दोस्त और जिवन साथी अराम तथा खुशी देंगे नहीं तो बांकी दिन जो है उबाव में निरस गुजरेगा दोस्तों समय कामकाज पेशा यार दोस् शब एक और और आपका प्यार एक तरफ दोनों अफस में खोए हुए हैं आज की दिन कुछ यहसा मिजाज रहेगा दोस्तों यश्मे कारिश्यत्र में परिस्तियां आपके पक्ष में लगती हैं दोस्तों यह लोग आपकी वह परस्णसा करेंगे जिसे आप हमेशा से सुनन मुख देखकर दान करने श्री जो समय आपके स्वास के लिए बहुत ही अचा रहेगा आज के दिन कौन से उपाई को करें दोस्तों आज के दिन आप एक घड़ा लें उसमें धाई किलो उड़त की डाल डालनें फिर इस घड़े को एक काले कपड़े से ढग दें दोस्तों इस घड़े को अपनी गोद में रखकर ओम प्रांग पिरिंग प्रोंग शाह संचिराई नमा का एक माला जाप करें वो दोस्तों संबह हो तो 11 माला जाप करें फिर इस घड़े को किसी कुष्ट रोगी या फिर जरत मंद को दान कर दें इस दोस्तों आज के दिन सनी देव की किरपा आपके उपर बने रहेगी